प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है शाजापुर जिले की चिट्ठी। आलेख अजीत पाराशर, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। शाजापुर जिले में इन दिनों गर्मी ने अपने तेवर दिखाना शुरू कर दिए हैं। तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के करीब पहुँचने लगा है। दूसरी ओर जिले में नौ दिनों तक चले नवरात्रि पर्व में श्रद्धालुओं ने देवी की विशेष पूजा अर्चना की। शाजापुर के प्राचीन राज राजेश्वरी मंदिर में रोजाना हजारों की संख्या में श्रद्धालु दर्शन के लिए आए। यहाँ पंद्रह दिवसीय पारंपरिक मेले का आयोजन भी किया जा रहा है। रामनवमी पर राम प्रगट उत्सव धूमधाम से मनाया गया। शाजापुर जिला कलेक्टर ने किसान कल्याण, उद्यानिकी, कृषि विज्ञान केंद्र और अन्य संबंधित विभागों के अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि जिले में प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए गांवों में संगोष्ठियों और जन जागरूकता के कार्यक्रम आयोजित किए जाएं। इन कार्यक्रमों के दौरान किसानों को जनकल्याणकारी योजनाओं की जानकारी भी दी जाए। बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की एक सौ इकतीसवीं जयंती चौदह अप्रैल को शुजालपुर विकासखंड में जिला स्तरीय कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। ये कार्यक्रम प्रदेश के स्कूल शिक्षा और सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार के मुख्य आतिथ्य में संपन्न होगा। कार्यक्रम आयोजित करने के लिए जिला कलेक्टर ने विभागों के वरिष्ठ अधिकारियों को विभिन्न जिम्मेदारियां सौंपी हैं। आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत सात अप्रैल को जिले में अन्न उत्सव कार्यक्रम तीन सौ बावन शासकीय उचित मूल्य दुकानों पर आयोजित की गई। इस दौरान हितग्राहियों को राशन प्रदान किया गया। इस मौके पर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का चौथे चरण की शुरुआत भी की गई। शाजापुर में नागरिक आपूर्ति निगम मध्यप्रदेश के महाप्रबंधक के के श्रीवास्तव ने विभिन्न क्षेत्रों में अन्न उत्सव कार्यक्रम के तहत खाद्यान्न वितरण की कार्रवाई का निरीक्षण किया। आगामी अक्षय तृतीया के अवसर पर शाजापुर जिले में कई जगह सामूहिक विवाह संपन्न होने हैं। इन सम्मेलनों में बाल विवाह रोकथाम के लिए दलों का गठन किया गया है। प्रदेश के आयुष विभाग ने जनसामान्य को आयुष स्वास्थ्य सेवा को घर पर ही सुलभ कराने के उद्देश्य से आयुष क्योर ऐप लॉन्च किया है। इसके द्वारा रोगी सीधे वीडियो कॉल के माध्यम से चिकित्सक से परामर्श प्राप्त कर सकेंगे। ये जानकारी देते हुए जिला आयुष अधिकारी डॉक्टर दाताराम जयंत ने बताया कि आयुष क्योर एंड्रॉयड आधारित ऐप है। ये गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड किया जा सकेगा। रजिस्ट्रेशन के बाद अपनी पसंद की आयुष चिकित्सा पद्धति, आयुर्वेद, होम्योपैथी और यूनानी के विशेषज्ञ चिकित्सक से परामर्श लिया जा सकेगा। मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना के तहत शाजापुर के एक हितग्राही को कृषि सेवा केंद्र के लिए पंद्रह लाख रुपए और बेरछा मंडी के एक हितग्राही को गल्ला व्यापार के लिए दस लाख रुपए के ऋण स्वीकृत पत्र प्रदान किए गए।
शुजालपुर को स्वच्छता सर्वेक्षण में अच्छी रैंकिंग दिलाने और स्वच्छता के लिए नगरपालिका ने पिछले दिनों जागरूकता रैली निकाली। प्रदेश के स्कूल शिक्षा और सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार इस रैली में शामिल हुए। शाजापुर जिला प्रशासन ने ग्राम खड़ी में अवैध निर्माण ध्वस्त किया और अनुसूचित जाति वर्ग के लोगों को कृषि कार्य के लिए पट्टों पर दी गई लगभग 110 बीघा भूमि को अवैध कब्जे से मुक्त करवाया। मुख्यमंत्री ने पिछले दिनों चार सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की लागत की 945 नल जल योजनाओं का वर्चुअल ई लोकार्पण किया। इसमें शाजापुर जिले की पांच सौ पचपन दशमलव दो शून्य लाख रुपए लागत की दस योजनाएं भी सम्मिलित हैं। शाजापुर जिले में इन दस योजनाओं से तीन हजार पांच सौ इकसठ परिवार लाभान्वित होंगे। शाजापुर जिले के शुजालपुर तहसील के ग्राम भीलखेड़ी में तैंतालीस दशमलव पांच दो लाख रुपए लागत की नल जल योजना का शुभारंभ किया गया। पिछले दिनों शाजापुर जिला मुख्यालय के कलेक्टर कार्यालय परिसर में रोजगार दिवस आयोजित किया गया। रोजगार दिवस के अवसर पर विभिन्न योजनाओं के तहत युवाओं को स्वयं का उद्यम शुरू करने के लिए ऋण प्रदान किए गए। इस अवसर पर नौ कंपनियों द्वारा इक्यावन युवाओं का रोजगार के लिए पंजीयन किया गया। शाजापुर की यातायात पुलिस टीम को इंटरसेप्टर कार प्रदान की गई है। इसके जरिए शाजापुर जिले की यातायात पुलिस आसानी से वाहन चेकिंग कर सकेगी। शाजापुर जिला कलेक्टर और जिला दंडाधिकारी दिनेश जैन ने ग्रीष्म ऋतु में पेयजल की व्यवस्था बनाए रखने के लिए जिले को जल अभावग्रस्त क्षेत्र घोषित किया है। कलेक्टर ने सिंचाई, औद्योगिक और व्यावसायिक गतिविधियों के लिए जल के उपयोग करने पर प्रतिबंध लगा दिया है। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।